नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ सिंह लगन व सिंह राशि के जातकों के लिए मई 2021 का राशिफल। आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि सिंह लगन व राशि के लिए मई का माह कैसा जाएगा। सिंह लगन का क्या अर्थ है कि आपकी जन्म कुंडली में जो पहला भाव है उसमें अगर पाँच नंबर का अंक लिखा हुआ है, इसका अर्थ है आपका सिंह लगन है, और उसी पाँच नंबर में अगर चंद्रमा भी बैठा है, इसका अर्थ है आपकी सिंह राशि है। यानी अगर आपका सिंह लगन बनता है तो भी आप ये वीडियो देख सकते हैं, और आपकी सिंह राशि बनती है तो भी आप ये वीडियो देख सकते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि सिंह लगन व राशि के लिए मई के माह में ग्रहों की क्या स्थिति रहेगी। चौथा स्थान जो हमारा घर का सुख का स्थान होता है, माता का स्थान, संपत्ति का स्थान, वहां पर केतु विराजमान है वृश्चिक राशि में। शनि महाराज मकर राशि में विद्यमान है छठे भाव में, जहाँ का बहुत शुभ फल देते हैं, क्योंकि शनि महाराज तीन छः ग्यारह का बहुत अच्छा फल देते हैं। सप्तम भाव में कुंभ राशि में देवगुरु बृहस्पति विद्यमान है, जो 6 अप्रैल 2021 को जिन्होंने कुंभ राशि में प्रवेश किया है सप्तम भाव में, और देवगुरु बृहस्पति दो पाँच सात नौ ग्यारह का बहुत अच्छा फल देते हैं। इस प्रकार सिंह लगन व सिंह राशि वो भाग्यशाली राशि हुई जिसमें शनि भी वहीं चल रहे हैं जहाँ का वो बहुत बढ़िया फल देते हैं, और देवगुरु बृहस्पति भी वहीं चल रहे हैं जहाँ का बहुत बढ़िया फल देते हैं। माह का जब आरंभ होगा तो मई के आरंभ में मेष राशि में सूर्य व शुक्र की युति भाग्य भाव में होगी, और चौदह मई के बाद सूर्य जो है वो वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे शुक्र के साथ। इस प्रकार आपका लग्नेश जो है दशमस्थ हो जाएगा, जहां उनकी धनेश बुध और राहु के संग युति हो जाएगी दशम भाव में। और जो आपके भाग्येश मंगल हैं, हैं वो आपके लाभ भाव में रहेंगे पूरे महीने। तो ये है ग्रहों की स्थिति सिंह लगन व राशि के लिए। मेरा ये मानना है कि सिंह लगन व सिंह राशि मई माह की भाग्यशाली राशि है और वर्ष 2021 का सिंह लगन व राशि के लिए काम करने का बहुत शानदार समय है। अगर आपने वर्ष 2021 में किसी काम की प्लानिंग कर रखी थी, लंबे समय से आपका कोई काम रुका हुआ था, तो अब आप वर्ष 2021 में उस काम को कर सकते हो। शनि महाराज भी पॉजिटिव हैं, देवगुरु बृहस्पति भी पॉजिटिव हैं। अगर आपकी दशाएं पॉजिटिव हुई तो काम आपका हंड्रेड परसेंट होगा, बहुत अधिक आपको सफलता मिलेगी। तो काम में आपको कितनी सफलता, कहाँ तक सफलता मिल पाएगी, ये पूरा डिपेंड करेगा आपकी दशाएं कैसी हैं। लेकिन अगर आपकी दशाएं भी इतनी अच्छी नहीं हुई तब भी काम में कुछ ना कुछ सफलता तो आपको निश्चित रूप से मिलेगी, क्योंकि आपको शनि महाराज का भी आशीर्वाद मिल गया और देवगुरु बृहस्पति का। अब हम देखते हैं कि सिंह लगन व सिंह राशि के लिए मई के माह में काम बनने का समय क्या है। काम बनने का हमारे पास समय आता है चौदह मई से लेकर इकतीस मई के बीच में। ये वो समय होगा जब हमारा लग्नेश सूर्य दशमस्थ होगा, हमारा धनेश बुध दशमस्थ होगा, लाभेश बुध दशमस्थ होगा। तो ये बहुत हमारा अच्छा समय है और भाग्य से लाभ का समय है। तो कैरियर के लिए शानदार समय है। अगर आप सिंह लगन व राशि के जातक थे, आपके पास जॉब नहीं थी, आपको जॉब मिल सकती है।
आप अपनी वर्तमान जॉब को बदलना चाहते थे तो बदल सकते हैं और अगर आप लंबे समय से अपनी प्रमोशन के इंतजार में थे तो आपको प्रमोशन हो सकती है। लग्नेश जो दशमस्त गया है वो इस बात का संकेत है कि व्यापार के लिए समय बहुत अच्छा है। आप व्यापार में निवेश करके लाभ उठा सकते हैं और आपको अप, आपका भाग्य आपको लाभ देगा। आपके कई काम ऐसे हो जाएंगे जो आपने सोचे नहीं होंगे, लेकिन भाग्य से लाभ मिल जाएगा क्योंकि भाग्य भाव का स्वामी लाभ भाव में चला गया। और अगर आप व्यापार में वर्ष 2021 में किसी नए काम की शुरुआत करना चाहते हैं तो उसके लिए शानदार समय है। धन के लिए समय बहुत अच्छा बना हुआ है। धन आने की आपके पास बहुत उम्मीद है 14 मई से लेकर 31 मई तक। सिंह लगन व राशि के लिए वर्ष 2021 में मई का महीना एक ऐसा समय है कि आपके लंबे समय से रुके हुए काम आपके इस समय में पूरे हो सकते हैं। क्योंकि कई बार ऐसा होता है हम अपनी ज़िंदगी में कई प्लान करते हैं लेकिन हम समय की तलाश में रहते हैं, वो काम कैसे करें कैसे करें, अब वो काम होने का समय आपका आ सकता है। ये का समय ऐसा है कि आपको हर काम में सफलता मिलेगी। सबसे पहले बात सिंह लगन व राशि के जातक जो कि अपना विवाह के लिए प्रयास कर रहे थे, सप्तम भाव में देवगुरु बृहस्पति आ गए। अब आपका विवाह तय हो सकता है। अगर आप लंबे समय से अपने विवाह का इंतजार कर रहे थे तो अब आपका विवाह का तय होने का समय आ गया। अभी तक जो संतान भाव का स्वामी, पंचम भाव का स्वामी अपनी नीच राशि में छठे भाव में चल रहा था, जिसके कारण आपको संतान से जुड़ी कोई ना कोई चिंता परेशान कर रही थी, उस चिंता का निवारण होगा और संतान से जुड़ी आपको खुशखबरी मिलेगी। साथ ही विद्यार्थी वर्ग के लिए जो पंचमेश अपनी नीच राशि में था, विद्यार्थी वर्ग के लिए जो पढ़ाई में बाधा आ रही थी वो बाधा दूर होगी। प्रेम संबंधों में किसी प्रकार का कोई तनाव चल रहा था वो तनाव आपका दूर होगा। तो इन सब चीज़ों से आपको सहायता मिलेगी विद्या, बुद्धि व संतान के लिए। देवगुरु बृहस्पति जो अभी तक नीच राशि में चल रहे थे वो 6 अप्रैल 2021 से सप्तम भाव में आ गए और उनकी दृष्टि लगन पर आ गई। देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि जो लगन पर आ गई वह उस बात का संकेत देती है कि 20 नवंबर 2020 से पंचमेश गुरु जो कि छठे भाव में चल रहे थे, क्योंकि गुरु जब छठे भाव में चलते हैं तो हेल्थ से जुड़ी प्रॉब्लम देते हैं कि छठे भाव में का गुरु जो होता है वो बीमारी बढ़ाता है, कई तरह की बीमारी, लीवर की बीमारी, किडनी की बीमारी, हेल्थ की प्रॉब्लम, पेट की प्रॉब्लम, डायबिटीज़ वगैरह। तो वो आपको जब बीमारी चल रही थी उस बीमारी में अब आपको फायदा मिलेगा, अब आपकी हेल्थ इंप्रूव होगी क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि लगन पर है। और साथ ही ये समय ऐसा है क्योंकि कुंडली इस बात का संकेत दे रही है कि राहु केतु के अक्ष में आपका दशम और चौथा भाव है। अगर आप चाहें तो आपका मन चाहिए जगह पर ट्रांसफर भी हो सकता है। कोर्ट केस, अगर आपका मई के माह में कोर्ट केस की डेट आती है तो आपके लिए समय काफ़ी पॉजिटिव है। शत्रु आपसे पराजित होंगे और आप शत्रु पर पूरी तरह हावी रहेंगे। प्रॉपर्टी का कारक मंगल लाभ भाव में है और देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि भी धन लाभ भाव पर है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, तो ये समय दिखा रहा है कि आपके पास अगर कोई प्रॉपर्टी है, संपत्ति है तो उससे आपको लाभ होने की संभावना बन रही है।
साथ ही आपका चौथा और दशम भाव राहु केतु के अक्ष में है तो ये भी संभावना है कि मई के माह में अचानक आपकी किसी प्रकार की कोई यात्रा हो सकती है। तो अब हम देखते हैं कि मई का महीना, क्योंकि सिंह लगन व राशि वो भाग्यशाली राशि है जिसके लिए मई का महीना बहुत बढ़िया जाने वाला है वर्ष 2021 में। तो अब हम उसमें के लिए देखते हैं कि उनके पास काम करने के लिए वो शुभ तिथियां कौन सी होंगी जब चंद्रमा उनका बिल्कुल पॉजिटिव होगा। वो शुभ तिथियां मैं आपको बता रही हूँ। तीन व चार मई, पाँच व छः मई, बारह व तेरह मई, चौदह व पंद्रह मई, सोलह व बीस मई, इक्कीस व चौबीस मई, पच्चीस व तीस मई व इकतीस मई वो शुभ तिथियां हैं जब आपका काम होने की पूरी संभावना है। आप जो है इन तिथियों पर अगर अपना काम करें, कहीं जॉब ज्वाइन करें, किसी नए काम की शुरुआत करें, व्यापार में कोई काम करें, तो तिथियों में चंद्रमा शुभ होगा और निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। अब मैं आपको मई के माह में सावधानी के दिन बता रही हूँ जब चंद्रमा आपका चौथा, आठवां या बारहवां होगा, यानी चंद्रमा या तो वृश्चिक राशि का होगा या मीन राशि का होगा या कर्क राशि का होगा। तो ऐसी स्थिति में वो चंद्रमा नेगेटिव होगा, तो भूल कर भी उस दिनों में कोई महत्वपूर्ण काम का विचार ना करें। तो वो सावधानी के दिन सुनिए, सात व आठ मई, नौ व सत्रह मई, अठारह व उन्नीस मई, छब्बीस व सत्ताईस मई। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था सिंह लगन व सिंह राशि के जातकों के लिए मई 2021 का समय काफ़ी अच्छा है। सिंह राशि वो भाग्यशाली राशि है जिसमें देवगुरु बृहस्पति शनि जो उस जगह पर चल रहे हैं जहाँ का शुभ फल देते हैं, और शनि महाराज भी उस जगह पर चल रहे हैं जहाँ का बहुत शुभ फल देते हैं। शनि महाराज का छठे भाव में चलने का अर्थ है कि एक तो आप अपनी वर्तमान जॉब को छोड़कर बढ़िया जॉब में जा सकते हैं, आपको जॉब मिल सकती है, आप किसी प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उसमें सफलता मिल सकती है, आपका कोई कोर्ट केस चल रहा है उसमें सफलता मिल सकती है, और लंबे समय से अगर आप कोई मकान वगैरह खरीदना चाहते थे तो आप अपनी संपत्ति खरीद सकते हैं। देवगुरु बृहस्पति सप्तम भाव में बैठ के इस बात का संकेत दे रहे हैं कि दाम्पत्य जीवन में अगर किसी प्रकार का कोई विवाद या परेशानी चल रही थी, वो विवाद या परेशानी दूर होगी। आपको आपको संतान से जुड़ी कोई चिंता परेशान कर रही थी वो दूर होगी। अगर आपको हेल्थ से जुड़ी कोई प्रॉब्लम परेशान कर रही थी वो भी आपकी दूर होगी। और क्योंकि देवगुरु बृहस्पति जो है पंचमेश होकर आपके लगन को दृष्टि देंगे तो आप में आत्मविश्वास जागेगा, आपकी सोच पॉजिटिव होगी और आपको लगेगा कि अब ज़िंदगी में काम करने के लिए हमारे पास आगे बढ़ने का पूरी तरीके से समय आ गया है। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था, आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिए जिससे जब भी मैं अपनी वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।